जय हिंद दोस्तों, यह है 2022 की new model Honda SP 125 का disc brake variant matte black colour के साथ। टोटल फाइव कलर ऑप्शन के साथ ये बाइक आती है। अगर बात करें इस बाइक की On Road Price की, तो जैसा कि ये डिस्क ब्रेक वेरिएंट है तो ये 98,554 रुपीज़ में मिलती है। और इसकी अगर ड्रम ब्रेक की On Road Price की बात करें तो 94,151 रुपीज़ की मिलती है विदाउट एसेसरीज के साथ। ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको दी है Prashant Motors, Kalambagh road, Lenin Chowk, Muzaffarpur स्थित शोरूम में। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे इस बाइक के फ्रंट लुक की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्लॉसी ब्लैक कलर का यहाँ पे आपको विंडशील्ड का ग्लास देखने को मिल जाता है, जिसपे आप होंडा की ब्रांडिंग को देख सकते हैं। साइड में आपको कोई भी ग्राफिक्स का यूज देखने को नहीं मिलता है। स्प्लिट एलईडी हेडलैम्प सेटअप देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको हेलोजन के टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं। सामने से आप देख सकते हो रजिस्ट्रेशन प्लेट की जगह देखने को मिल जाती है। मेट ब्लैक कलर फिनिश के साथ यहाँ पे आपको फ्रंट वाला मडगार्ड देखने को मिल जाता है। फ्रंट सस्पेंशन की बात करें तो टेलीस्कोपिक टाइप के सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं, जिसके दोनों ओर कंपनी ने रिफ्लेक्टर प्रोवाइड कराया है। ब्रेकिंग आपको मिलता है कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम। अगर आप इसके पीछे वाली ब्रेक को अप्लाई करते हो तो कुछ परसेंट आगे वाली भी काम करती है। और इसमें आपको मिलता है अस्सी सौ अठारह के ट्यूबलेस टायर ब्लैक कलर के एलॉय के साथ। यहाँ पे आप एलॉय का डिजाइन देख सकते हो, काफ़ी शानदार लुक में इसका एलॉय का डिजाइन कंपनी ने दिया है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट देखेंगे इस बाइक के राइट साइड के प्रोफाइल को। तो यहाँ से आप इस बाइक के राइट साइड का प्रोफाइल देख सकते हो, कुछ इस तरह का देखने को आपको मिल जाता है। इसके अगर फ्यूल टैंक की बात करें तो यहाँ से आप फ्यूल टैंक काउल पे देख सकते हो, थ्री में होंडा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। फुल मेटल बॉडी के साथ इसका फ्यूल टैंक आता है। 11 लीटर्स कैपेसिटी आपको देखने को मिल जाती है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट बात करेंगे इसके कंसोल की। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फुल्ली डिजिटली टाइप का मीटर कंसोल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, जिसके ऊपर में आपको इको का इंडिकेटर देखने को मिलता है और डिजिटली शो हो जाता है। साइड स्टैंड की वार्निंग, हेडलाइट की warning, engine malfunction light, gear neutral की वार्निंग, टर्न इंडिकेटर की warning, fuel gauge, speedometer, digital clock, gear shift indicator, odometer, trip meter और साइड में दो बटन मिल जाते हैं जिसमें आप रियल टाइम माइलेज भी देख सकते हैं कि आपकी बाइक कितनी माइलेज दे रही है। रियल टाइम रेंज भी देखने को मिल जाती है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं इसके राइट हैंडल पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो रेड कलर का आपको इंजन किल स्विच और सेल्फ स्टार्ट की स्विच देखने को मिल जाती है। इसकी दूसरी ओर चले तो यहाँ पे आपको पासिंग की, अपर डिपर की स्विच देखने को मिल जाती है। टर्न इंडिकेटर और हॉर्न की स्विच यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। दोस्तों नेक्स्ट बात करें इस बाइक के सीट कंफर्ट की, तो यहाँ पे आप इस बाइक का सीट देख सकते हो, पीछे वाली सीट ऊंची मिल जाती है आगे वाले के मुकाबले। 790 mm का सीट हाइट देखने को मिल जाता है। कुशनिंग काफी अच्छी देखने को इस बाइक में आपको मिल जाती है। साइड पैनल पे आपको SP 125 की बैजिंग मिल जाती है। यहाँ पे आपको ESP की बैजिंग देखने को मिल जाती है।
इंजन पे आपको होंडा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। 160 mm का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप किक लीवर देख सकते हो। चलिए दोस्तों नेक्स्ट बात करेंगे इसके इंजन और पावर की। तो इस बाइक में आपको मिलता है एक सौ तेईस दशमलव नौ चार सीसी का air cool four stroke SI single cylinder engine. Maximum power की बात करें तो 10.8 पीएस का जनरेट करता है पचहत्तर सौ आरपीएम पे, और मैक्सिमम टॉर्क की बात करें तो 10.9 एनएम का जनरेट करता है 6000 आरपीएम पे। आप इसका एग्जॉस्ट देख सकते हो, कुछ इस तरह का एग्जॉस्ट के ऊपर मफलर गार्ड देखने को मिल जाता है। ग्लॉसी ब्लैक कलर का यहाँ पे आपको काफी शानदार ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाता है। इसकी अगर रियर सस्पेंशन की बात करें तो हाइड्रोलिक टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं, जिससे आप वेट और डिमांड के हिसाब से एडजस्ट कर पाएंगे। अस्सी सौ अठारह के यहाँ पे आपको ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाते हैं। 130 एम एम का इसके रियर में आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिलता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट बात करेंगे इसके रियर प्रोफाइल की। तो यहाँ से आप इस बाइक की रियर प्रोफाइल देख सकते हो, कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है। बल्ब के यहाँ पे आपको टेल लाइट देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आप होंडा की ब्रांडिंग देख सकते हो। बल्ब के टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं, रिफ्लेक्टर मिल जाता है, रजिस्ट्रेशन प्लेट की जगह यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। इसकी अगर दूसरी ओर चले तो इस बाइक की आप लेफ्ट साइड की प्रोफाइल देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको इस बाइक का लेफ्ट साइड का प्रोफाइल देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप इस बाइक का सारी गार्ड देख सकते हो, कुछ इस तरह का देखने को मिल जाएगा। फाइबर बॉडी चैन सेट की कवरिंग देखने को मिल जाती है। इस बाइक में आपको 5 स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिल जाते हैं। साइड स्टैंड कट ऑफ जैसे फीचर्स इस बाइक में आपको देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों बात करें इस बाइक के टॉप स्पीड की तो 105 किलोमीटर पर आवर की इस बाइक में आपको टॉप स्पीड देखने को मिलती है। माइलेज की बात करें तो 55 से 60 के एम पी एल की माइलेज ये बाइक आसानी से निकाल करके दे देती है। चलिए दोस्तों फाइनली बात करेंगे इस बाइक की On Road Price की। तो जैसा कि ये डिस्क ब्रेक वेरिएंट है तो ये बाइक 98,544 रुपीज़ में मिलती है। ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको दिया Prashant Motors, Kalambagh road, Lenin Chowk, Muzaffarpur स्थित शोरूम में। आप शोरूम में विजिट कर सकते हो, होंडा के किसी भी बाइक का टेस्ट ड्राइव ले सकते हो। दोस्तों आप लोग किसी भी सिटी से और इस बाइक की On Road Price जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। Thank you दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और bikers point चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा। Thank you so much.